सो फ्रेंड्स, आज अपने इस वीडियो में बात कर रहे हैं class aves की बात कर रहे हैं। तो अपन बात कर रहे हैं classification of chordates के अंदर एक क्लास है एवीज, उसकी बात कर रहे हैं। तो थोड़ा सा मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ कि पहले अपन ने क्या क्या चीज बात कर ली है। तो अपन ने chordates का classification देखा था, तो chordates को दो Group के अंदर डिवाइड किया गया है, एक तो Acraniata के अंदर, एक Craniata के अंदर। Acraniata जो Acraniata है उसको दो सब फाइलम के अंदर डिवाइड किया गया है, यूरोकॉर्डेटा एंड सेफेलोकॉर्डेटा। फिर इनके भी ऑर्डर से है ना क्लास आ जाती है, वर्ग आ जाते हैं। फिर ये बात कर लेते हैं Craniata. Craniata को एक सब फाइलम के अंदर डिवाइड किया गया वर्टिब्रेटा। वर्टिब्रेटा के दो डिवीजन आते हैं, एक तो अग्नेथा, एक नेथोस्टोमेटा। फिर जो अग्नेथा है उसको दो वर्ग आ जाते हैं, ओस्टेकोडर्मी एंड साइक्लोस्टोमेटा। फिर जो नेथोस्टोमेटा है उसके दो महावर्ग आ जाते हैं, एक तो पिसीज आ जाती है, एक tetrapoda आ जाती है। और पिसीज के भी तीन वर्ग आ जाते हैं, उनके बारे में बात कर ली। फिर जो tetrapoda है, tetrapoda के अंदर अपने एम्फीबिया की बात कर ली, यानी tetrapoda को चार भागों के अंदर है, चार क्ला-, चार वर्ग आ जाते हैं, Amphibia, Reptilia, Aves and Mammalia. तो अपने एम्फीबिया और रेप्टिलिया की जो करेक्टर्स हैं वो बात कर ली और इनके कितने ऑर्डर्स हैं वो सब कुछ अपन ने बात कर ली। तो अब अपन किसकी बात कर लेते हैं, class aves की बात कर लेते हैं कि एवीज क्लास की बात कर लेते हैं, वर्ग एवीज की बात कर लेते हैं। तो एक इंपॉर्टेंट चीज याद रखने वाली ये चीज होती है कि स्टडी ऑफ बर्ड्स, यानी बर्ड्स की स्टडी को क्या बोलते हैं, स्टडी ऑफ बर्ड्स। तो स्टडी ऑफ बर्ड्स क्या बोला जाता है, ऑर्निथोलॉजी बोला जाता है। किसको बोला जाता है, स्टडी ऑफ ऑर्निथोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी। तो एक चीज बता देता हूं कि ये जो chordates का classification देख रहे हैं, इसके अंदर जितने भी क्लास जो मैंने बताऊंगा उन सबके नोट्स आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोट्स की लिंक मिल सके, वहां से आप फ्री ऑफ कॉस्ट होंगे, कोई किसी भी प्रकार का चार्ज नहीं लगेगा आपसे। जैसे ही अपनी chordates की सीरीज पूरी हो जाती है वैसे ही मैं आपको नोट्स प्रोवाइड करवा दूंगा। तो स्टडी ऑफ बर्ड्स क्या किसको बोला जाता है, ऑर्निथोलॉजी बोला जाता है। अब जनरल करेक्टर्स की बात कर लेते हैं कि जो ये जो बर्ड्स होते हैं इनका जो शरीर कैसा होता है, इनके शरीर की बात कर लेते हैं। तो इनका शरीर होता है वो सिर कितने भागों के अंदर बटा रहता है, शरीर सिर के अंदर, गर्दन, धड़ एंड पूंछ। कितने भागों में बटा रहता है, सिर, गर्दन, धड़ एंड पूंछ में इनका शरीर बटा हुआ रहता है। और इनके अंदर दो जोड़ी पाद पाए जाते हैं। इनमें जो लिम्स होते हैं, पाद होते हैं, वो कितने जोड़ी होते हैं, पाद कितने होते हैं, दो जोड़ी पाद पाए जाते हैं, दो जोड़ी पाद होते हैं। और जो अग्रपाद होते हैं, जो है ना, जो आगे के पाद होते हैं अग्रपाद, वो पंखों में बदल जाते हैं, जो क्या होते हैं, उड़ने के काम आते हैं। जो दो जोड़ी होंगे उनमें से जो एक जोड़ी पाद हो गया ना, जो अग्रपाद होंगे वो पंखों में बदल जाते हैं, जो कैसे काम आते हैं, उड़ने में काम आते हैं। और इनकी जो त्वचा होती है ना, इस वर्ग के अंदर जो एनिमल्स आएंगे, जो बर्ड्स आएंगे, उनकी जो त्वचा होगी, उनकी त्वचा पर क्या होंगे, फेदर का आवरण बना रहता है। किसका, उनकी त्वचा पर पिच्छ का, या ना फेदर का आवरण बना रहता है। किसका आवरण होता है, फेदर का, पिच्छ का आवरण होता है।
जो क्या करता है, पूरे शरीर को कवर्ड करके रखता है, यानी त्वचा के ऊपर पिच पाए जाते हैं, फेदर्स पाए जाते हैं, जो क्या करते हैं, पूरे शरीर को, पूरी बॉडी को कवर करके रहते हैं। और इनमें जो चोंच होती है वो चोंच क्या होती है, पाई जाती है, चोंच एब्सेंट होती है। और दांत होते हैं वो अनुपस्थित होते हैं। चोंच तो क्या होती है, प्रेजेंट होती है। बर्ड्स में आपने देखी होगी चोंच तो क्या होती है, उपस्थित होती है। एंड क्या होंगे इनमें, दांत क्या होंगे, टिथ क्या होंगे, अनुपस्थित होते हैं। अब इनके अंतः कंकाल की बात कर लेते हैं कि इनका अंतः कंकाल कैसा होता है। तो इनका अंतः कंकाल किस, किसका बना होता है, बोन्स का, अस्थियों का बना होता है। इनका कंकाल किसका, अंतः कंकाल किसका बना होता है, अस्थियों द्वारा इनका अंतः कंकाल बना होता है। और इनका जो ब्रेन होता है, यानी मस्तिष्क होता है, इनके ब्रेन के अंदर 12 जोड़ी क्रेनियल नर्वस यानी कपालीय तंत्रिकाएं पाई जाती है। कितनी, ब्रेन के अंदर 12 जोड़ी कपालीय तंत्रिका, कपालीय तंत्रिकाएं पाई जाती है, यानी क्रेनियल नर्वस सिस्टम इनकी कितनी पाई जाती है, ब्रेन के अंदर 12 जोड़ी पाई जाती है। और इनमें जो श्वास के लिए ना, श्वसन हेतु क्या प्रेजेंट होते हैं, फेफड़े होते हैं। श्वसन किसके द्वारा होता है, इनमें श्वसन होता है फेफड़ों के द्वारा। श्वसन किसके द्वारा हो गया, फेफड़ों के द्वारा होता है। और क्या होता है, इनमें एयर सेक होते हैं, वो भी क्या होता है, फेफड़ों में एयर सेक है ना, वायु कोश उपस्थित होते हैं। फेफड़ों में क्या होते हैं, वायु कोश, है ना, एयर सेक के द्वारा भी होता है, वायु कोश के द्वारा भी इनमें श्वसन होता है। और इनका जो हृदय होता है, है ना, हार्ट होता है, इनका जो हार्ट है, हृदय, वो क्या होता है, चार कोष्ठीय होता है, फोर चैम्बर्ड होता है, चार कोष्ठीय। कितना होता है, चार कोष्ठीय, है ना, फोर चैम्बर्ड होता है। और इनके अंदर जो rbse होती है, है ना, इनके अंदर ब्लड के अंदर जो rbse पाई जाती है, ब्लड के अंदर जो rbse पाई जाती है वो कैसी होती है, केंद्रक युक्त होती है। कैसी होती है, केंद्रक युक्त होगी। एंड कैसी होगी, अंडाकार होगी। कैसी होगी, केंद्रक युक्त एवं अंडाकार इनमें rbse पाई जाती है। और इनके अंदर जो साउंड होता है वो किसके द्वारा है ना, ध्वनि उत्पादक अंग कौन सा होता है, साउंड प्रोड्यूसिंग ऑर्गन कौन सा होता है, साउंड प्रोड्यूसिंग ऑर्गन, शॉर्टकट में लिखा है एसपीओ, है ना, साउंड प्रोड्यूसिंग ऑर्गन, है ना, ध्वनि उत्पादक अंग कौन सा होता है, सिरिंक्स होता है। कौन सा होता है, सिरिंक्स। कौन सा होता है, सिरिंक्स के द्वारा इनमें ध्वनि का उत्पादन होता है। मतलब जो ये आवाज करते हैं वो किसके द्वारा आता है, सिरिंक्स के द्वारा। और इनके जो पश्चपाद होते हैं, है ना, इनमें अंदर जो केवल पश्चपाद होंगे, कौन से पश्चपाद होंगे, उन पश्चपाद पर ही केवल क्या होगी, पश्चपाद पर ही केवल सल्क प्रेजेंट होते हैं। तो इन पूछ लिया जाता है कि सल्क कहां पे प्रेजेंट होते हैं, इनके सल्क होते हैं पश्चपाद के ऊपर इनके सल्क प्रेजेंट होते हैं। और इनमें जो उत्सर्जन होता है, इनके अंदर उत्सर्जन, इनके अंदर उत्सर्जन किसके द्वारा होता है? वर्क के द्वारा होता है। किसके द्वारा? किडनी, है ना, वर्क के द्वारा इनके अंदर क्या होता है? उत्सर्जन होता है। और जो वर्क होता है वो कैसा होता है? मेटानेफ्रिक प्रकार का होता है। वर्क किस प्रकार का होता है? मेटानेफ्रिक। मेटानेफ्रिक इनके अंदर वर्क पाया जाता है। और ये कैसे होते हैं? जो बर्ड्स होते हैं वो क्या होते हैं? यूरिकोटेलिक, मतलब यूरिया का उत्सर्जन करते हैं, यूरिकोटेलिक। अब बात आ जाती है यूरिकोटेलिक क्या होता है, अमीनोटेलिक होता है, ये सब क्या होता है या यूरियाटेलिक क्या होता है। तो इसकी मैंने वीडियो बना रखी है, आप देख लीजिएगा। उसकी लिंक क्या तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स या ऊपर आई बटन में देने की कोशिश करूंगा। आप सर्च करके कहीं भी देख सकते हो कि यूरिकोटेलिक, यूरियाटेलिक एंड अमीनोटेलिक में क्या अंतर होता है। तो ये कैसे होते हैं? यूरिकोटेलिक होते हैं ना, यूरिया का उत्सर्जन करते हैं। लेकिन याद रखिएगा इनके अंदर जो मूत्राशय होता है, है ना, जो मूत्राशय होता है वो अब्सेंट होता है ना। एनिमल्स के अंदर क्या होता है, इनके अंदर एवीज होते हैं, इनके अंदर क्या होता है? मूत्राशय अब्सेंट होता है, अनुपस्थित होता है। मूत्राशय क्या होता है? अब्सेंट होता है। क्योंकि आपने देखा होगा कि जो बर्ड्स होते हैं उनके अंदर जो, जो बीट करते हैं, अपन बोलते हैं पोटी करते हैं, तो एक तो क्या होती है व्हाइट होती है, एक अलग कलर की होती है, तो उनमें वो जल और जो मल होता है उन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। इनमें क्या हो गया, मूत्राशय अब्सेंट होता है। लेकिन एक अपवाद आ जाता है बर्ड्स के अंदर, एक क्या आ जाता है बर्ड्स के अंदर एक अपवाद है जिसके अंदर क्या होता है, मूत्राशय प्रेजेंट होता है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है, पूछ लिया जाता है कि ऐसा कौन सा एवीज है ना पक्षी है जिसके अंदर क्या होता है, मूत्राशय पाया जाता है, वो कौन सा होता है? शतुरमुर्ग। कौन सा होता है? शतुरमुर्ग। किसके अंदर? शतुरमुर्ग के अंदर क्या पाया जाता है? मूत्राशय पाया जाता है। और ये सबके सब क्या होते हैं, बर्ड्स सबके सब क्या होते हैं, एकलिंगी होते हैं। बर्ड्स क्या होते हैं? एकलिंगी होते हैं। और इनके अंदर जो मादा प्राणी होती है, है ना, बर्ड्स के अंदर जो मादा प्राणी होंगी उनके अंदर क्या होगा, जो बायां अंडाशय होगा और जो बाईं अंडवाहिनी होती है वो क्या होती है, केवल वो ही प्रेजेंट होती है। केवल बायां अंडाशय और बाईं अंडवाहिनी होती है वो ही प्रेजेंट होती है केवल किसके अंदर, मादा प्राणियों के अंदर। और इनके अंदर जो निषेचन होता है, है ना, बर्ड्स के अंदर जो निषेचन होता है, जो फर्टिलाइजेशन होता है किस प्रकार का होता है, इंटरनल, है ना, आंतरिक निषेचन पाया जाता है इनमें, इंटरनल फर्टिलाइजेशन पाया जाता है। और इनके जो डेवलपमेंट है, जो परिवर्धन है, परिवर्धन किस प्रकार का होता है, प्रत्यक्ष प्रकार का होता है, डायरेक्ट प्रकार का इनके अंदर परिवर्धन पाया जाता है। डेवलपमेंट कैसा होता है, प्रत्यक्ष प्रकार का होता है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज है, जो बर्ड्स होते हैं इनके अंदर पेरेंटल केयर, इन एनिमल्स या ना जो बर्ड्स होते हैं इनके अंदर पेरेंटल केयर देखने को मिलती है, पैतृक संरक्षण पाया जाता है, पेरेंटल केयर। बर्ड्स के अंदर क्या देखने को मिलती है, पेरेंटल केयर देखने को मिलती है। तो याद रखिएगा पेरेंटल केयर किन में देखने को मिलती है, एवीज के अंदर भी देखने को मिलती है। अब जो एवीज को भी क्या है कि दो सुपर क्लास के अंदर बांटा गया, एवीज है उसको दो सुपर क्लास के अंदर बांटा गया, Aves की भी दो सुपर क्लासेस है, है ना, उपवर्ग है। कितने? दो उपवर्ग है Aves के। तो ये किस, इनको दो उपवर्गों के अंदर किसने बोला था, अपन पढ़ते हैं वेटमोर के अनुसार। वेटमोर ने बताया था कि दो उपवर्ग इनके कौन कौन से हैं। एक तो आता है ओर्कियोनिथीज, एक उपवर्ग तो है ओर्कियोनिथीज, ओर्कियोनिथीज, एक आता है नियोनिथीज, ओर्कियोनिथीज एंड नियोनिथीज। तो कितने दो, कितने उपवर्गों के अंदर बांटा गया इनको? Aves को दो उपवर्गों के अंदर बांटा गया, ओर्कियोनिथीज एंड नियोनिथीज। तो ओर्कियोनिथीज एंड नियोनिथीज क्या होता है, इसकी वीडियो आपको जल्दी मिल जाएगी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगली वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। ये वीडियो पसंद आई है तो आप लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर जरूर कीजिएगा, और नोट्स के लिए आप भी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कुछ ही दिनों के अंदर आपको नोट्स प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। Thank you friends, next video में फिर मिलेंगे।